हलो दोस्तों नमस्कार स्वागत एक बार फिर से आपका आपके अपने यूटूब चैनल दोस्तों मैं आप लोगों को बता दू एक भाई ने प्रेशन किया था कि आप अपने फॉन से आपके जो थंबनेल वाले वीडियो है वो कैसे बनाते हो तो देखिए दोस्तों मैं आप आप लोगों को इस प्रकार के थंबनेल बनाने के लिए किसी भी प्रकार के पैसे देकर सौप्ट्वेर खरीदने की जरत नहीं है दोस्तों बिल्कुल एक फ्री एप्लिकेशन है जो आपको प्लेश्टोर पर मिल जाएगी किसी प्रकार की कोई भी फेक एप्लिकेशन नहीं है दोस्तो इस फॉंटो एप्लिकेशन को आपको इंस्टॉल करने के बाद आपके open कर देना है दोस्तो आप जैसे ही इसको open करेंगे इस तरीके की एक blank page आपके सामने open हो जायेगा दोस्तो इसमें आप यह दिखाई पर भी click करेंगे तो आपको तीन options दिखाई देंगे दोस्तो इन तीन options में से अगर आप पहली बार image बना रहे हो तो आपको plan image पर click कर लेना है दोस्तो आपको यह बहुत सारे options दिए गए हैं आप जो भी color यहां से choose करना चाहें वो आप यहां से design choose कर सकते हैं दोस्तो अपनी जरूरत के साबसे आपको जो भी अच्छा लगे यहां इन में color भी अपने हिसाब से choose कर सकते हो दोस्तो देखिए इसमें options भी आपको मिल जाते हैं gradient gradient का सारे options आपको यहां मिल रहे हैं दोस्तो आप इनको यहां से use कर सकते हो जदी आप इनको use नहीं करना चाहते तो आप दूसरे use कर सकते हो और आपको यहां से देखिए size का option आ यह जो साइज यह आपको मिल रही है इस साइज को आपको रखना है यूटूब पे यानि की 1280 गुणा 720 मैं साइज को यहां से चुल लेता हूं और नीचे इस यूज पर क्लिक कर देता हूं दोस्तों आप जैसे ही इस यूज पर क्लिक कर देंगे यह इमेज आपके सामने आ ज भी फोटो इसके अंतरगत कैसे लेकर आएंगे देखिए आपको सिंपल यहां पर चले जाना है उपर की तरफ और यहां पर जाने के बाद आपको एड़ इमेज पे क्लिक करते ही आपके सामने आपकी फोटो जै जितनी भी वह आ जाएंगी दोस्तों आपको आपकी फोटो जहां से लेनी है जैसे ही आप फोटो लेंगे फोटो आपके सामने आजाएगी और इस तरीके के आपसंस आपके सामने आएंगे यदि यह आपसंन नहीं आते हैं तो आप फोटो के उपर क्लिक कर दीजिए यह आपके सामने खुल जाएंगे दोस्तों सबसे पहले आपको इ इसको leuke adjust कर ले ना है adjust मतलब कि आप इसको कितोeg position पर लगाना चाहरहे है समझ गए आप मेरी बात को मैं क्या कहना आप इसको जिस भी position पर लगाना चाहे ऐसे option पर click करके और इसको अगर गुहाना भी चाते हो तो यहां से यह घूम भी जाती है दोस्तो आप जैसे इसको करना चाहें यह ऐसे एड़जस्ट हो जाएगी यदि आप इसको ट्रांसपरेंट करना चाहते हैं तो अलफा में जाके इसको आप ट्रांसपरेंट भी कर सकते हैं दोस्तो समझ गए इसको अगर आप इलाना चाहते ह मूव करना चाहते हैं तो मूव करने के लिए इस तरीके से यह option आपकी मदद करेंगे दोस्तो अब बारी आ जाती है इसमें किसी भी चीज़ को लिखना कैसे है दोस्तो देखिए मैं आपको दिखा रहा हूँ कि अभी अभी जो मैंने लिखा हुआ था कि मैं कैसे लिखता तो आपको वो चीज़ यहाँ पर टाइप कर लेनी है दोस्तो जैसे की मालो मैं सिंपली क्या कर रहा हूँ दोस्तो यूटूब टाइप कर लेता हूँ आप यहाँ कुछ भी टाइप कर लीजी कोई फरक नहीं पड़ता आपको जो भी अच्छा लगे हिंदी करना है तो और इंग्लिस करना है तो इंग्लिस इंदी के लिए आप जानते हैं मैं अल्डरीडी एक वीडियो बना चुका हूँ आपको इसावी की वोड यूज में ले सकते हैं यहां से आप इसकी अलाइनमेंट सेट कर सकते हैं सेंटर रखनी है लेफ्ट रखनी है राइट रखनी है मैं अग अमूमन सेंटर ही रखता हूं दोस्तो आपको अगर यहां से कोई font change करने है तो आप यहां से इसकी font भी change कर सकते हैं दोस्तो यहां आपको बहुत सारी font देखने को मिल जाएंगी अलग अलग परकार की font है और बहुत सारी 1000 font है बिल्कुल free font है दोस्तों आप इनको बड़ी असानी के साथ यहां से उपयोग कर सकते हैं समझ गए दोस्तों आप इसके बाद इसको done कर देंगे आप इसको जैसे ही done करेंगे यह आपके सामने यहां पर आजाएगा आप इसको यहां से अपनी position के हिसाब से set कर लीजिए इसके बाद आपको इसको इसको इसने click कर देना है और click करने के बाद आपको यहां पर style में चले जाना है दोस्तों इस्टाइल पर जाने के पाद सबसे पहले नीचे आपसे मिलते हैं दोस्तों कि देखिए नीचे अगर आप ओप्सेंस में जाएंगे तो आपको अलग-अलग ओफसेंस मिलेंगे color है stroke है shadow है background है spacing है curving है blend है दोस्तों अब देखिए मैं आप लोगों को बता दू कि अगर आप इसका color चूज करना चाहते हैं तो आपको यहाँ उपर color पट्टी दे हुई है आप अलग-अलग color यहाँ से चूज कर सकते हैं दोस्तों यह देखिए कर लिया इसके बाद अगर आ लगाना है श्टॉर्क लगा दिया shadow लगानी है आपको कुछ भी shadow लगा दी background का color कौन सा रखना है दोस्तों वह background लगा दिया अब देखिए आप इसके background को यहां से गोल भी कर सकते हैं जैसे कि अगर आप इसको पकड़के खेंचिंगे नीचे वाली लाइन को तो इसके corner जो से कर सकते हैं दोस्तों shadow के अंदर भी आपको यही option देखने को मिलते हैं shadow को भी आप यहां से बड़ा और घटा सकते हैं background के बाद बारी आ जाती है spacing की आप sample यह आपको दिखा रहा है तो आप letter online के spacing यहां से बड़ा घटा सकते हैं अगर आप इनको round करना चाते हैं तो आप देखिए अगर आगे मैं आपको और चीज बड़ा जाता हूँ अगर आप यहां color में आ जाते हैं और color में आने के बाद आपको यहां से कुछ color patterns बदलने हैं तो देखिए character by color अगर characters में आप अलग-अलग color रखना चाते हैं तो देखिए दो color तो यहां पहले से ही है है ना दोस्तों तो आपको क्या करना है इनक में और color भी आप चाहें तो चूज कर सकते हैं इस तरीके से यह देखिए जैसे कि मैं कर रहा हूँ color पर click करते जाईए और जो भी color आपको अच्छे लगे वो color आप fill करते जाईए यह इस तरीके से हो जाएगा और आप इसको यहां से apply कर सकते हैं दोस्तों कुछ इस तरीके से और जब आपकी editing done हो जाए आप इसको यहां से done कर दीजिए अब आप देख रहे हैं कितनी आसानी के साथ हमने इसको यहां पर लिए और यह कितना अच्छा लग रहा है दोस्तों आप इसकी size को थोड़ा छोटा कर सकते हैं अगर चा और भी text यहां पर डाल सकते हैं और भी line लिख सकते हैं और बहुत सब कुछ लिखने के बाद जब आपको लगता है कि अब आपको इसको save करना है तो आप simply यह जो download का बटन उपर कौने में दिखाई दे रहा है इस पर यहां से download कर दीजिए और इसको यहां से save कर दीजिए दोस्तों अब मैं आपको आपकी gallery में आकर दिखाता हूं कि यह save हुआ है या नहीं हुआ है दोस्तों देखिए आप जैसे gallery में आई और gallery में आने के बाद आप अगर देखेंगे या तो यह जो आपका item है यह आपको save मिल जाएगा दोस्तों यह देखिए यह आपकी gallery में आ चुका है आप अगर यह देखने के कोसीज करें तो और यह save हो चुका है तो इस तरीके से आप बड़िया बड़िया designs set करके इसका उपियो कर सकते हैं दोस्तों आशा करूँगा मेरे दुआरा इस वीडियो में आप लोगों तक काफी helpful जानक सारी पहुचाई गई है दोस्तों तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए गुड़भाए दोस्तों